डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है ASEAN Bharat think tank network सम्मेलन। आज यानी 8 नवंबर को विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ASEAN Bharat think tank network के आठवें गोलमेज सम्मेलन को संबोधित किया। यह सम्मेलन सिंगापुर में आयोजित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य भारत और आसियान देशों के बीच रणनीतिक साझेदारी को मजबूत करना और क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ावा देना है। विदेश मंत्री अपने संबोधन में भारत की एक्ट ईस्ट नीति के तहत आसियान देशों के साथ संबंधों को और मजबूत करने पर जोर दिया है। बता दें कि भारत की एक्ट ईस्ट नीति दक्षिण पूर्व एशिया के देशों के साथ आर्थिक, रणनीतिक और सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ाने की एक कूटनीतिक पहल है। यह सम्मेलन भारत और आसियान देशों के बीच सहयोग को नई ऊंचाइयों पर ले जाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। इसमें क्षेत्रीय विकास, आर्थिक सहयोग और सांस्कृतिक आदान प्रदान जैसे विषयों पर गहन चर्चा की गई है। आइए अब जानते हैं ASEAN Bharat think tank network के बारे में। इसकी स्थापना भारत और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के संगठन आसियान के बीच सहयोग को बढ़ावा देने के लिए की गई थी। इस नेटवर्क का मकसद आसियान भारत सामरिक साझेदारी को मजबूत करना और आसियान भारत संपर्क एजेंडे को लागू करना है। इसके लिए भारत और आसियान के थिंक टैंक और संगठनों के साथ नियमित रूप से नेटवर्किंग की जाती है। आइए अब जानते हैं आसियान के बारे में। आसियान का पूरा नाम दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संगठन है। इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को बैंकॉक, थाईलैंड में हुई थी। यह एक क्षेत्रीय अंतर सरकारी संगठन है। इसका उद्देश्य सदस्य देशों के बीच आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक सहयोग को बढ़ावा देना है। वर्तमान में इसके 10 सदस्य देश Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar, Cambodia हैं। गौरतलब है कि भारत आसियान का सदस्य देश नहीं है। तो आइए नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। आसियान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसकी स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी। दूसरा, भारत इसका सदस्य देश है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।